हरिओम मेरे प्रिय धनु राशि के साथियों, 18 सितंबर 2024 का दिन धनु राशि वालों के लिए किस प्रकार के ग्रहों के योग संयोग बनाकर लेकर आया है, जानेंगे हम इस वीडियो में, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दैनिक धनु राशिफल के लिए। आशा करते हैं साथियों कि आप अपने घर में कुशल मंगल और स्वस्थ होंगे। शुरुआत करेंगे रोज की तरह पंचांग से। तो 18 सितंबर का दिन बुधवार का दिन है, गणेश भगवान को समर्पित ये दिन है। चंद्रमा का संचार गुरु ग्रह की मीन राशि में रहेगा और भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि लग जाएगी और इस तिथि से 15 दिनों के लिए हमारे पितृपक्ष आरंभ हो जाएंगे। पितृपक्ष के श्राद्ध पक्ष भी कहा जाता है। इस दिन से पितरों के नाम का श्राद्ध कर्म, तर्पण, दान पुण्य करते हैं, जिससे पितरों का आशीर्वाद मिलता है। पितृपक्ष के पहले दिन ही उभयचरी योग, वृद्धि योग, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र का शुभ योग बन रहा है। साथ ही चंद्र ग्रहण भी लग रहा है। साथियों सुबह के वक्त चंद्र ग्रहण से संबंधित वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, उसे चेकआउट आप कर सकते हैं जाकर। साथियों संपूर्ण जानकारी देखिए। पितृपक्ष के पहले दिन बने रहने शुभ योगों का फायदा धनु राशि के जातकों को पुराने निवेश से अच्छा रिटर्न दिला सकता है। काम धंधे के साथ साथ अन्य मार्गों से भी धन की जो है आमदनी आपकी बढ़ेगी और आपकी कुंडली में पितृदोष से मुक्ति मिलेगी और गणेश जी का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा, जिससे आपको पितरों की कृपा से सभी विघ्न बाधाएं दूर होंगी। आइए जानते हैं विस्तार से कि 17 सितंबर का दिन किन किन रूपों में आपके लिए सौभाग्यशाली हो सकता है। इस दिन आपका भाग्य 90% साथ देगा। साथ ही आपका लकी कलर ग्रीन और रेड रहने वाला है। साथियों देखिए, धनु राशि वालों के लिए करियर के मामले में ये दिन काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। करियर में आपकी उपलब्धियां होने वाली हैं, लेकिन धन से संबंधित आपको लेन देन करते वक्त थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, इसलिए आपको इस दिन लेन देन करने से बचना चाहिए। बड़ी मात्रा में आपका किसी काम में मन नहीं लगेगा, आलस की भावनाएं आएंगी। आपके जीवन में जो है जो परेशानियां चल रही थी वो पितरों के आशीर्वाद से दूर हो जाएंगी। ऑफिस में लोग आपकी बातों पर ध्यान नहीं देंगे, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान या तकलीफ महसूस करेंगे, लेकिन आपको उनकी बातों को इग्नोर करके अपने कार्य पर फोकस करना है। अपने प्रिय व्यक्ति की मदद करने के कारण भी आपको कुछ कष्ट उठाना पड़ सकता है, इसलिए आप मदद के लिए पीछे ही रहे तो बेहतर है। रात्रि का समय आनंद में बीतेगा। कार्य योजनाएं सफल होने से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। वैवाहिक जीवन अच्छा है, लव लाइफ अच्छी है, स्वास्थ्य भी काफ़ी ठीक ठाक नजर आ रहा है। पितृपक्ष के पहले दिन पीपल के पेड़ पर जल अर्पित करें काले तिल डालकर और अपने पितरों के लिए आशीर्वाद मांगे। वो जिस भी जोनी में है, जिस भी, अ, उसमें है, वो हमारे लिए सदैव सुखद रहें, हमारे लिए आशीर्वाद बरसाएं, इस प्रकार की प्रार्थना करिए, क्योंकि आपके पितर ही आपके रक्षक होते हैं, आपके कुल के रक्षक होते हैं, आपके करियर के रक्षक होते हैं। इसलिए पार्ले जी का बिस्किट भी चींटियों को।